सभी भक्तों को प्यार भरा नमस्कार। सिद्ध बाबा चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। भक्तों, आज नाग पंचमी के त्यौहार की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और बहुत बहुत मुबारकबाद। आप सभी बधाई के पात्र हैं। आज मैं आपके लिए एक विशेष पूजा और उसका महत्व बताऊंगा और साथ में नाग पंचमी से जुड़े हुए कुछ ग्रह शांति भी बताऊंगा कि आप किस तरीके से काल सर्प दोष की शांति आज संध्या काल में कर सकते हैं। आपको जो भी उपाय मैं बताता हूँ वो हमेशा बहुत ही साधारण, सरल और बहुत ही कम खर्चे वाले उपाय होते हैं। तो भक्तों, नाग पंचमी का जो ये त्यौहार है, यह एक भाई और एक बहन के स्नेह का, प्यार का और एक बंधन का, आपस में अटूट बंधन और विश्वास का त्यौहार पर्व है। इसकी कथा आप पहले भी जानते होंगे, आपने पहले भी पढ़ी है, सभी त्यौहार मनाते हैं, सबने सुनी है बचपन से लेकर आज तक। नाग पंचमी की कथा बहुत ही प्रचलित और बहुत ही ज़्यादा सुंदर कथा है। तो मैं पहले आपको नाग पंचमी की कथा के बारे में बताता हूँ। प्राचीन काल में एक सेठ जी थे, उनके सात पुत्र थे, सातों के विवाह हो चुके थे। तो जो सबसे छोटे पुत्र की जो पत्नी थी वो बहुत ही श्रेष्ठ और बहुत ही सुशील चरित्र की थी, बहुत ही सुंदर व्यवहार था उसका, परंतु उसके कोई भाई नहीं था। एक दिन बड़ी बहू ने घर लीपने को पीली मिट्टी लाने के लिए कहा। सभी बहुएं साथ चलने का कहकर चल दी और खुरपी लेकर मिट्टी खोदने लगी। वहीं पास में एक सांपों की बाम्बी, जिनमें सांप रहते हैं, वो सर्प की बाम्बी थी। तो वहाँ पर जाकर जब खुरपी मारने लगी तो एक नाग जो है बाहर निकल कर आ गया। और जैसे ही नाग देखा तो बड़ी बहू ने उसे मारने के लिए खुरपी उठा ली। तो छोटी बहू ने कहा कि नहीं नहीं, इसे मत मारो, ये बेचारा तो निरपराध है, हम इसे कैसे मार सकते हैं, हमें इसे मारने का कोई अधिकार नहीं। तो वो छोटी बहू उस नाग की जान बचा देती है। यह सुनकर बड़ी बहू कि उसने नहीं मारा, एक और जाकर वो सांप बैठ जाता है। तब छोटी बहू ने उससे कहा, हम अभी लौट कर आते हैं, तब तक तू यहीं बैठे रहना। और यह कहकर छोटी बहू उस नाग को वहीं बिठाकर और आ गई और आकर अपने काम में लग गई और बाद में भूल गई कि मैं वहाँ पर नाग को बिठाकर आ गई, वो बेचारा वहाँ बैठा है, पता नहीं हटा होगा या नहीं हटा होगा। जब दूसरे दिन उसे वही बात याद आती है तो वो वहाँ जाकर देखती है तो वो नाग उसे वहीं बैठा हुआ दिखता है और वो सर्प जो है उसे देखकर बहुत गुस्सा होता है। तब जाकर वह कहती है कि भैया आपको नमस्कार। वो जैसे कहती है तो वो शांत हो जाता है। वो कहते हैं कि तेरी किस्मत अच्छी है कि तूने मुझे भैया कह दिया, नहीं तो आज मैं तुझे नहीं बख्शता।
तो वह बोली, भैया, मुझसे भूल हो गई, मुझे क्षमा कर दो, मैं क्षमा मांगती हूँ। सर्प बोला अच्छा तो आज से जब तूने मुझे भैया कह ही दिया तो आज से तू मेरी बहन हुई और मैं तेरा भाई, तुझे जो मांगना है मांग ले। वह बोली, भैया, मेरा कोई नहीं है अच्छा हुआ जो तू मेरा भाई बन गया। कुछ दिन व्यतीत होने पर वह सर्प मनुष्य का रूप रखकर उसके घर आया और बोला कि मेरी बहन को भेज दो। सबने कहा, इसके तो कोई भाई था नहीं। तो वह बोला, मैं दूर के रिश्ते का भाई हूँ इनका, बचपन में ही बाहर चला गया था। उसके विश्वास दिलाने पर घर के लोगों ने छोटी बहू को उसके साथ भेज दिया। उसने मार्ग में बताया कि मैं वही सर्प हूँ, इसलिए तू डरना नहीं और जहाँ चलने में कठिनाई हो वहाँ मेरी पूंछ पकड़ लेना। उसके कहे अनुसार उसने कहा तो इस प्रकार वह घर पहुँच गई। वहाँ का धन, ऐश्वर्य और उसका व्यवहार देखकर वह चकित रह गई। एक दिन सर्प की माता ने उससे कहा, मैं एक काम से बाहर जा रही हूँ, तू अपने भाई को ठंडा दूध पिला देना। उसे यह बात ध्यान ना रही और उसने गर्म दूध पिला दिया, जिससे उसका मुख बेतरह जल गया और यह देखकर सर्प की माता बहुत क्रोधित हुई, परंतु सर्प के समझाने पर चुप हो गई। तब सांप ने कहा कि सर्प देवता ने कहा कि बहन को अपने घर भेज देना चाहिए। तब सर्प को उसके पिता ने उसे बहुत सा सोना, चांदी, जवाहरात, वस्त्र, भूषण आदि देकर उसके घर पहुंचा दिया। इतना ढेर सारा धन देखकर बड़ी बहू ईर्ष्या करने लगी और इतना कि इसका भाई इतना धनवान है, तुझे तो उससे भी और धन लाना चाहिए। सर्प ने यह वचन सुना तो सब वस्तुएँ सोने की लाकर दे दी। यह देखकर बड़ी बहू ने कहा, इन्हें झाड़ने के लिए झाड़ू भी सोने की होनी चाहिए। तब सर्प ने झाड़ू भी सोने की लाकर रख दी। सर्प ने छोटी बहू को हीरा मणियों का एक अद्भुत हार दिया। उसकी प्रशंसा देश की रानी ने जब सुनी तो राजा से बोली कि सेठ की जो छोटी बहू का हार मुझे चाहिए। राजा ने मंत्री को हुक्म दिया और उससे वह हार लेकर शीघ्र उपस्थित होकर मंत्री ने सेठ जी जाकर कहा कि महारानी जी छोटी बहू का हार मांग रही हैं, भेजो। सेठ जी ने डर के मारे छोटी बहू से हार लेकर दे दिया। छोटी बहू को यह बात बहुत बुरी लगी। उसने अपने सर्प भाई को बता दिया, याद किया और सब कुछ कह दिया। रानी ने हार छीन लिया। तुम कुछ ऐसा करो कि वह हार उसके गले में रहे, तब तक के लिए सर्प बन जाए। जब वह मुझे लौटा दे तब हीरो और मणियों का हार हो जाए। सर्प ने ठीक वैसे ही किया। जैसे ही रानी ने हार पहना वह सर्प का हो गया और यह देखकर रानी चीख पड़ी और रोने लगी। यह देखकर राजा ने सेठ के पास खबर भेजी कि छोटी बहू को तुरंत भेजो। सेठ जी डर गए कि राजा ने जाने क्या करेगा। वे स्वयं छोटी बहू को साथ लेकर उपस्थित हुए। राजा ने छोटी बहू से पूछा तूने क्या जादू किया ऐसा, मैं तुझे दंड दूँगा। छोटी बहू बोली, राजन धृष्टता क्षमा कीजिए, यह हार ही ऐसा है, मेरे गले में हीरो और मणियों का और दूसरे गले में जाते ही सर्प बन जाता है। यह सुनकर राजा ने वह सर्प बना हार उसे देकर कहा कि तुम पहनकर दिखाओ। छोटी बहू ने जैसे उसे पहना वह हीरो मणियों का हो गया। यह देखकर राजा को उसकी बात का विश्वास हो गया और उसने प्रसन्न होकर उसे और बहुत सारी मुद्राएँ और पुरस्कार देकर विदा किया। छोटी बहू अपने हार और धन सहित घर लौट आई। उसके धन को देखकर बड़ी बहू फिर ईर्ष्या करने लगी और उसके पति को सिखाया कि छोटी बहू के पास कहीं से धन आया है। यह सुनकर उसके पति ने अपनी पत्नी को बुलाकर कहा, ठीक ठीक बता कि यह धन तुझे कौन देता है। तब वह सर्प को याद करने लगी। तब उसी समय सर्प ने प्रकट होकर कहा, यदि मेरी धर्म बहन के आचरण पर संदेह प्रकट करेगा तो मैं उसे खा लूंगा। यह सुनकर छोटी बहू का पति बहुत प्रसन्न हुआ और उसने सर्प देवता का बड़ा सत्कार किया। उस दिन से नाग पंचमी का त्यौहार मनाया जाता है और स्त्रियां सर्प को अपना भाई मानकर उसकी पूजा करती हैं। तो भक्तों, यह तो थी कहानी सर्प महाराज की, सर्पेश्वर महाराज की, जिनको हम जो है नाग पंचमी के दिन जिनकी पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं और जिनके फल की कामनाएं सब बहनें करती हैं कि हमारा भाई पूरी ज़िंदगी हमारा साथ देता रहे, हमारा प्यार स्नेह बना रहे। तो भक्तों, अब आते हैं आज के ग्रह शांति पर। तो आप ग्रह शांति आज के दिन संध्या काल में कैसे कर सकते हैं? या तो आप एक मीठा रोट बनाएं, उसे दही में भिगोकर किसी पीपल के पेड़ के नीचे, बरगद के पेड़ के नीचे या किसी ठहरे हुए पानी जहाँ जोड़ तालाब आदि के पास जाकर उसको वहाँ पर रख दें और थोड़ा सा दूध एक कटोरे में भरकर या दही जो भी आप ले आ सकते हैं वो आप ले जाकर वहाँ रख दें। संध्या काल में अगर कोई जीव, कोई सांप, कोई भी जीव बाहर आता है तालाब से तो वो आपका भोग प्रसाद ले लेगा और आप यह बात वहाँ पर जाकर ऐसा करके करें। बाबा भैरवनाथ की कृपा से, गुरु गोरखनाथ जी की कृपा से, शंकर भगवान के आशीर्वाद से आपका भोग नाग देवता को मिल जाएगा और आपका प्रसाद का भोग लगेगा, आपके ग्रह शांत अपने आप होने लगेंगे। इसके अलावा नाग पंचमी पे सुबह के समय पे आप शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, अपनी मर्जी से कोई भी मिष्टान वगैरह भोग लगाएं और ओम नमः शिवाय या पंचाक्षर का जाप करें। ओम नागेंद्राय त्रिलोचनाय भस्मंगरागा महेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगंबराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय। मंदाकिनी सलिल चंद्र चर्चिताय नंदीश्वर प्रमथनाथ महेश्वराय मंदार पुष्प बहुपुष्प सुपूजिताय तस्मै मकाराय नमः शिवाय। शिवाय गौरी वदनाभजवृंद सूर्याय दक्षाध्वर नाशकाय श्री नीलकंठाय वृषध्वजाय तस्मै शिकाराय नमः शिवाय।
वशिष्ठ कुंभगत भोगत मार्या मुनीन्द्र देवार्चित शेखराय चंदार्क वेश्मान लोचनाय तस्मै विकाराय नमः शिवाय। यक्षुपाय जटाधराय पिनाकहस्ताय सनातनाय दिव्याय देवाय दिगंबराय तस्मै यकाराय नमः शिवाय। पंचाक्षर मिन पुण्यम ये पठेत् शिव सन्निधो शिवलोक पुनोति शिवेन से मोदते। परम पिता परमेश्वर शिव शंकर भगवान की जय। बाबा गोरखनाथ जी महाराज की जय। नवनाथ चौरासी सिद्ध गुरु गोरखनाथ जी महाराज की जय। तो बाबा की कृपा आप सभी पर बनेगी। आज का दिन आज चाहे आप मीठा रोट बनाएं, चाहे आप दूध का भोग लगाएं, चाहे आप दही का भोग लगाएं, सुबह सुबह आप नाग देवता की पूजा करें। और अगर सुबह आप नहीं कर सकते तो संध्या काल में साथ साथ राहु केतु शनि इन सब की भी पूजा आप कर लें, क्योंकि आज का दिन शनिवार का दिन है। आपको तीनों ग्रह शांत करने का उपाय और तीनों ग्रह शांत करने का योग भी आपको अच्छा मिल जाता है, जिससे आपके ग्रह शांत हो जाएंगे। तो आज का दिन सुबह आप नाग देवता की पूजा करें, संध्या काल में भी नाग देवता की पूजा करें और साथ में राहु केतु शनि जो आपके काल सर्प योग का कारक हैं, ये तीनों ग्रह जब ये अनिष्ट ग्रह मिलते हैं तो आप इस तरीके से थोड़ी सी दही, थोड़ा सा दूध, एक मीठा रोट दही में भिगोकर वहाँ रखें और शंकर भगवान का, गुरु गोरखनाथ जी का, बाबा भैरवनाथ का नाम लेकर हाथ जोड़कर नमन करें और वहाँ रख कर आएँ और मत्था टेक कर पीपल देवता को हाथ जोड़कर कहें कि हमारी परेशानियाँ दूर हों। जय बाबा गोरखनाथ। आदेश।